प्रणाम के लिए ये आशिरवाद से नहीं ठीक होता देखो बस वही समझ में नहीं आता है इसी बटकाओं में सब बटक रहे हो कोई जनतुर बांदेगा कोई आसी इसलिए तो अच्छे कर्म करो पूर के पूर कर्मों के पाप से हमें दंड मिलता है अच्छे कर्म करो नाम जब करो माता पिता की शेवा करो शदभाव से चलो अभी ये कर्म नस्ठ हो जाएं कि किसी से जनतुर बंदवाने के जरूरत नहीं किसी से आसिरवाद मांगने के जगते हैं अगर बच्छा साउधान हो जाओगे तो सुखी हो जाओगे कोई भी हो हम किसी एक के लिए बात नहीं करते हैं सब के लिए करते हैं सब भागते हैं इस बात में कि बाबाजी आसिरवाद दे रोग रही तो कभी नहीं होगा कभी न हाँ देखो ना खा रहे हैं जीवों को उबाल उबाल करके मांस पी रहे हैं सराप कर रहे हैं बेविचार बुद्धी ब्रश्ट होगी और नश्ट होना पड़ेगा क्योंकि आचरन गलत हैं कोई आशिरवात किसी का काम नहीं करेगा आप अच्छे आचरन करो माता-पिता की से कुछ हो जाता है हम आपको पकी बात बताते हैं आज बाबा के आँ गए थी आर पीठ में दर्द कम हो गया यह तुम्हारा पुर्णी लग गया पुर्णी बन गया तुम्हारा कर्म तुम आए न यहां तो जिड़ जिव पाग आगे धरे कोटी निया गिस्मान सादु दरसन के लिए भाव से आए तो तुम्हारा वो रोग न्ष्ट हो गया? तुमारे कर्म से नंस्ठ हुआ तुम सतकर्म किया ना? उससे कर्न नस्ठ हुआ बात समझो बच्चा आप हमारे ग़र के ओश्म आसिरवात देने से हम कई बार oppression काय कि अगर तुम सुखी हो जाओ तो हम किसी कर्म का भोग ही आपको भोगना पड़ेगा कोई भी तुमारे कर्म को ने मिटा सकता एक मात्र भगवान एक मात्र भगवान मेरी बात मान लेना उनकी सरण में नाम जब करो सफिक हो जागा तुम्हारे भजन से होगा तुम्हारे अच्छे आचरण से होगा तुम्हारी धार्म नहीं है आज बिपत्ति आई खटम हो जाएगी अभी देन फिरात आजाएगा रात है तो दिन आ जाएगा यह क्रम चलता रहता है हमें निरास नहीं होना सुर्वीर युद्धा की तरह हमें जीना जीना आज कायर की तरह हमें जीना